होली या होहलर या हम ये कहें कि फागुन मौसब आज हम इसका पता लगाएंगे कि ये जो होली सब्ध है ये कैसे बना और कहां से आया और कैसे इसकी मानता हुई फागुन के महिने के अंदर जो पूरण मासी आती है उस पूरण मासी को होली मनाई जाती है एक दिन पहले और एक दिन बाद तक मगर जो बुद्ध साहित्य है उसके अंदर जो प्रिपीटक है प्रिपीटक में जो धमुपद है धमुपद के अंदर यमक वक के बाद जो आता है अपमादेन वक यानि अपमाद वक अपमाद का मतलब होता है ए प्रमाद यानि प्रमाद नहीं करने वाला वर्ग उसके अंदर जो छटी और साथवी कहानी है जो धंपद है 26 उसके अनुसार ये बात बताई जाती है कि लगबग उन दिनों सावित्थी के अंदर साथ दिन तक एक उत्सप चलता है जिसमें धूल उड़ाई जाती है या धूल की तरही पदार्त हैं वो उड़ाई जाते हैं और वहां के सारे लोग बड़े मदमस्त हो जाते हैं बहुत ज़्यादा जिनको कहते हैं बोरा गया या पागल से हो गया या पागलो जैसी हरकत करते हैं तो भिक्कु जो वहाँ निवास करते हैं पास में बुद्विहार में वहाँ की जो अच्छे लोग हैं जो भद्र लोग हैं जो बहुत जिनको देपता कहा चाता है वो लोग वहाँ जाके भिक्कु से प्रातना करते हैं कि भिक्कु यहाँ साथ दिन तक लोग उधम मचाएंग के रहना, यानि कि आप साधना, वेपसना या मैटेस्न में बैठते हैं, तो कम खाना खाते हैं, इसलिए फगो मास यानि जो फागुन है उसका एक खास नियम्याब माना जाता है ये जो हुर्दंग वाला काम है ये बुद्ध के समय से पहले का काम है क्योंकि ये जो मदमस्त वाला या जो इस तरह की activities लोग कर रहे हैं और साथ दिन तक वहा हुर्दंग मचा रहे हैं उस हुर्दंग में दो सब निकल गया आते हैं एक आता है धूली, धूली का मतलब होता है पाली में धूल और एक आता है लेड्डू, लेड्डू का मतलब होता है जो लेड्डू आप सब समझते हैं लेड्डू लेड्डू से बना हुआ यानि मिट्टी का धिला मिट्टी का धला हो गया या मोती चूर के लड्डू हो गया तो मोती चूर के लड्डू यानि धला हो गया इन दोरों सब्दों से मिलके बनता है दुलेडी यानि धूली और लेड्डू से दुलेंडी और ये बाद में दुलेंडी हो गया दुलेंडी का मतलब होता है भूल से और भूल के धिठेले से खेलना या उसका क्लिया कलब मगर उससे भी पहले एक सब्द पाली में आता है जिसको बोलते हैं होला होला जो सब्द है होला आज जो पुराने लोग हैं वो सब जानते हैं जो चने की फसल होती है और चने का पेड अगर हम उठा लाएं और उसमें कक्चा चना होता है तो उसको होला बोलते हैं और होला को इन दिनों छोटी-छोटी आग जलाके उसको सेख के अगरम करके खाया जाता है और साथी-साथ जौन को भी देखा जाता है कि जो कैसी पनी है और आप तो ग्यहूं आ गया पहले ग्यहूं नहीं था अब ग्यहूं भी आ गया ग्यहूं के अंदर हम ये देखते हैं कि बाली में कितने दाने पके कितने मोटे हैं उसको भून के खाते हैं चोटी चोटी आग जलाते हैं और एक होता है हेला सब, हेला का मतलब होता है कि जहां मदमस्तों की टोली होती है, जहां मदमें और जहां seductive लोग होते हैं, जहां क्या बोलते हैं, बोराय हुए लोग होते हैं, उन्हों लोगों की अगर कोई टोली होती है और वो उस तरह का खेल खेलते हैं, तो उसको हेला गोलते हैं, ऐसा पाली के अंदर इस पष्टरोप से दिया जाता है. अब बात इस पष्ट हो जाती है, कि फागून के महीने में यह ऐक खास चीज होने वाली है. हास चीज क्या होने वाली है? अगर आपने रख्षा बंधन सुत्थंग यानि जो रख्षा बंधन सुत्तंग वाली अगर आपने पहली रक्षा बंदन पर जो हमने वीडियो बनाये थी अगर वो आपने देखी हूँ या उसे आप देख लें तो उसमें एक खास बात थी कि सावन के महीने में जब चैत के महीने में बैसाक के महीने में वैसा कीजिए वैसा मत कीजिए अब हमारा जो मनाएगा वो हम करेंगे इसको लेके भिको में बड़ी चिंता हुई और उन्होंने क्या किया उन्होंने एक सभा रखी यानि पहली जो धम सभा थी धम संसत थी या धम की असेंबली या धम की काउंसिल थी वो वहां रखी गई और उसको सावन के महीने में पूर्ण मासी को रखा गया इसलिए उसको रखा सुतंग दिवसंग बोलते हैं क्यों क्योंकि वहां जो सुत हैं उनकी रख्चा के लिए उनको बंधन करने के लिए उनको गाठ बानने के लिए गंत बनाने के लिए वहां सभा होई और वो सभा पात्सो अरत भिक्कों की होई और साथ महने तक चली साथ महने जो खतम होते हैं वो फागन की पूर्ण मासी को खतम होते हैं क्योंकि फागन की पूर्ण मासी को वो साथ पूरे होते हैं इसलिए आम प्रिचलन है कि गोवर के बने हुए जो धम चक्र होते हैं और उसमें जो छोटे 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 गोवर की टिप्स बनाए जाती हैं जो कि दिवाली पे गौतम धम धम दिवस जिसको बाद में गौतम धम से गौतम धन भनाया और गौतम धन से गौधन बनाया और गौधन से गोगर्धन बना दिया और गोगर्धन बनाके उसको एक पतलासा जो बनाते हैं वो बनाया वहाँ उसकी नीव रखी जाती है और उसको साथ भेने वाद वो माला में परोगे उसको वहाँ आग जलाते हैं और आग जलाके भूनते हैं एक सिंबल हो सकता है कि माला पूरी होगी इसका मतलब गरंथ में यानि गाठ लग गई और धंपद पूरा हो गया और जितना भी त्रीपिटक है वो पूरा हो गया इसका एक धंपद महुत सब मनाते हैं जो बैंगलोर के अंदर महाबोधी सोसाइटी है वो पिछले बहुत सार सालों से वहाँ धंपद का उससा मनाते हैं चुकि त्रीपिटक पूरा हुआ था इसलिए वो त्रीपिटक का उससा भी वहाँ मनता है तो एक बड़ी कमाल की और खुशकबरी की बात है कि इस दिन आपका त्रीपिटक पूरा का पूरा बंद गया और हो गया उसकी एक बने या जो भार से आगे लोग सत्रूता जरून निभाई उन्होंने बहुत सारे लोगों को हताहत किया बहुत सारे लोगों को खतम किया ऐसी एक कहानी जो आपने सुनी होगी वो हिर्णा कश्चब की पहलाद की और हुलिका की है इसे हुलिका का सम्मत में माना जाता है क्य होड़दंग में या जो हिला का मदमस्त यूबकों का जो संख्टन होता है जिसमें नसा, पानी, पत्ता, भांग, चरस, गांज, अफीम जो कुछ भी वो इस्तेमाल करते हैं उसमें उनकी बुद्धी का हिरास हो जाता है और वहाँ बहुत सारी जो निगेटिव चीजे हैं और इस तरह से लोग वहां होड़दंग मचाते हैं तो उन्होंने अपनी गाथा कई जो 26-27 धंपत के अंदर है उसमें इस परस्ट कहा कि जो बुद्धीमान लोग होते हैं वो अपने आपकी और अपने धंकी रक्षा करते हैं और जो बुद्धीमान बाल बुद्धी लोग होत है या हिरना कसब नाम आता है हिरना कसब को हिरई कसब बोलते हैं हिरई कसब पाली का नाम है और होली का भी पाली का नाम है होली का पाली का नाम इसलिए हैं क्योंकि बाद में जो आ का डंडा लगता है उस आ के डंडे में भारत में पाली भासा में महिलाओं के अधितर नाम जैसे विसाका है, मिगार माता है, सामा है, महा माया है, खेमा है, पटाचारा है, धंब दीना है, उपल वर्णा है, नंदा, सोना, सकुला, कुंडल केसा, कच्चाना, सुजाता, खुजुत्रा, नंदमाता, कोलिय दुहिता, सुप्या, कुल, धरीका और आपने देखे होंगे जो नाम होते हैं अनिता, सुनिता, मम्ता, लता ये सारे सारे नाम बाद में आ वाले होते हैं ये वाले नाम ये होते हैं अगर वो बहुत पाली के अंदर बहुत कम होते हैं होली का जो नाम है वो हमारे ही जो भारत की मूल निवासी महिला है उसका नाम जो पाली की उस समय रही होगी पाली की जानका रही होगी या पाली परिवार से आती होगी जो गुद्ध की परिवार से आती होगी उनका ये माना जाता है और बहुत बहुत भादू भी रही होगी क्योंकि उनकी चट्चा आत्र लोग भूले नहीं है इसलिए अधिकतर जगे उन्हों जो लोग थे जो इस अत्याचारों को लड़ नहीं पाए उनके ओरतें उनको डंडे से पीटती है उनको मारती है और उनके चेहरे पर एक तलक लगाती है वो नहीं किया तो वो अवीर भी लगाते हैं ये पिर्चलन गुलाब का या अवीर का या इस तरह के हुड़न का पुराने पाली के थियास में नहीं मिलता और होली नाम कहीं नहीं मिलता तो ये माना जा सकता है कि हेला और होला से होली का और होली का से ये का खतम हो गया खाली होली रह गया और जो पुराना हमारा फसल का उतसब था जिसमें हम फसल भून के खाते थे क्योंकि भारत में अधिक्तर जो उत्सव है वो फलों के उत्सव है फसलों के उत्सव है फसल बुने का उत्सव है काटने का है उसमें दाना पढ़ने का है फसल आने का उत्सव है फसल को रखने का उत्सव है सारे के सारे जितने भी उत्सव हैं भारत में पुराने प्राचीन वो फसलों से आधारित हैं इसलिए ये भी फसल से आधारिती उत्सव है इसमें आप अपना चना देखते हैं कि आपके चना की क्या सिती है आप इसमें अपना याव देखते हैं परमाद वाले जो उत्सब हैं उनसें बचना चाहिए परमाद मनुच्छा को बुराइओं की तरफ ले के जाता है हमें बुराइओं में नहीं ज़ा जाना चाहिए अत्रह ऐसे काम ना होने चाहिए जिससे के आपका धनकी حानी हो आपके सरीर की यहानी हो आपकी आँख खराब हो सकती है किसी का नुकसान हो सकता है इस बहाने टोरी बना के कोई आए जो मुझ छिपा गया है वो आपके घर चोरी कर सकती है आपको हतात कर सकती है आपको मार सकती है आपको घैल कर सकती है किसी कपड़े खराब हो सकते हैं एक दुस्मन ही बन सकती है जवर्षती किसी को रंग लगाएंगे जीवन भरका एक दोस बन जाएगा तो इन बातों से बचें और बहुत अगर आपको लगता है कि ये फेस्टिवल अगर है उसको मनाना चाहिए और वो इत्यास ढूनिए जिस इत्यास के तहट में ये सब आते हैं और जाते हैं धन्यवाद संगं सर्णं गच्छामू तूथियं पी बुद्धन सर्णं गच्छामू तूथियं पी बुद्धन सर्णं गच्छामू तूथियं पी धम्ममर्सर्णं गच्छामू